हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरा चैनल में। मैं पुष्पा आपके सामने और एक रेसिपी के साथ आ गई। आज का जो रेसिपी है Kadambam prasadam है और ये वेजिटेबल्स से बनाया जाता है। आज का दिन Kadambam prasadam है। आज का प्रसाद वेजिटेबल से बनाया जाता है और वो कैसा बनाते हैं आप लोगों को बताती हूँ। ये बहुत हेल्दी वाला फूड भी है। यहाँ पे मैं वेजिटेबल्स लिया है। आपके पास जितना वेजिटेबल्स है उतना वेजिटेबल डाल सकते हैं, कौन सा भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। ऐसा कौन सा भी परहेज़ नहीं है कि ये वेजिटेबल नहीं डाल सकते, बल्कि आपको जो पसंद है वो वेजिटेबल डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं नॉर्मल चावल ले रही हूँ, आप लोग चाहिए तो बासमती चावल में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे डेढ़ गिलास चावल लिया तो एक गिलास तुअर दाल लिया है और इसको पानी ज़्यादा डालना पड़ता है। मैं यहाँ पे डेढ़ गिलास बोलते हैं, एक्चुअली तीन गिलास पानी लेना है, मगर मैं पाँच गिलास पानी डाली हूँ। डाल के इसको विजिल के लिए लगा देना है, दो से तीन विजिल लगा दीजिए। ये थोड़ा नरम होना पड़ता है तो इसलिए मैं पानी भी ज़्यादा लिया है। आधे चम्मच उतना हल्दी पाउडर डाला है, छोटी चम्मच से एक चम्मच फुल नमक डाल रही हूँ। अभी कुकर का ढक्कन लगा के एक से तीन विजिल लगा देती हूँ। मीडियम फ्लेम में तीन लगा रही हूँ, हाई फ्लेम में दो लगा दीजिए। यहाँ पे मैं और एक कुकर लिया है और एक कुकर में जो वेजिटेबल्स मैंने लिया है, कौन सा भी वेजिटेबल ले सकते हैं आप। मैं यहाँ पम्पकिन लिया है, आलू लिया है, ब्रिंजल, हरी मिर्ची, आप जो सब्जियाँ आपके पास है वो पूरा ले सकते हैं। टमाटर भी कंपलसरी डालना है तो टमाटर कटे के लिए टमाटर भी डाल दे रही हूँ। मैं ऑलरेडी चावल के साथ हरा बटानी भी डाल दिया है। अभी ये पूरा वेजिटेबल्स को मैं दो भी विजिल लगाती हूँ, ज़्यादा विजिल भी नहीं लगाना है। अब इसमें एक गिलास उतना पानी डालते हैं और इसमें भी मैं एक छोटी चम्मच उतना नमक डाल रही हूँ। दो चम्मच नमक हो गया है, उसमें एक चम्मच, इसमें एक चम्मच, दो चम्मच नमक हो गया है। अभी हम इसको ढक्कन लगा दे के दो विजिल के लिए लगा देते हैं। दो भी कुकर गैस पे लगा चुकी हूँ। यहाँ पे मैं इमली लिया है, इमली एक नींबू साइज़ उतना इमली लिया है, उसको भिगो के लगा दिया है। कुकर का विजिल तो आ चुका है, तीन विजिल लगाया है मैंने। लो फ्लेम में तीन विजिल लगाया, अगर हाई फ्लेम में लगाया तो दो विजिल लगाने का है। एक बार हम चेक कर लेते हैं। देखिए पानी ज़्यादा लगाने से नीचे दाग भी नहीं लगेगा और हमारा चावल जैसा हमें चाहिए वैसा पकेगा। देखिए मटर भी अच्छा सा नरम सा, एकदम नरम सा पक चुका है। ये तो बन चुका है। अभी वेजिटेबल्स का देखते हैं।
देखिए, वेजिटेबल्स भी अच्छा सा पक चुका है। जितना भी सब्ज़ी लेना है आप सब्ज़ी ले सकते हैं, कौन सा भी सब्ज़ी ले सकते हैं। करेला को छोड़ के कौन सा भी सब्ज़ी ले सकते हैं। यह व्रत का है, इसलिए हम प्याज नहीं ले रहे हैं और लहसुन भी नहीं ले रहे हैं। अदरक, लहसुन, प्याज हम नवरात्रि में नहीं खाते हैं, इसलिए हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। देखिए, ये भी अच्छी तरह से पक गया है। अभी मैं जो वेजिटेबल्स है इसमें डाल देती हूँ चावल में। एक साथ भी पका सकते हैं, मगर एकदम नरम नरम बन जाता है। दो भी वेजिटेबल्स और चावल के साथ बनाए तो एकदम नरम बनता है, इसीलिए मैंने लास्ट में भिंडी डाल रही हूँ, क्योंकि भिंडी डाले तो एक चिकट के जैसा बन जाता है। लास्ट में डालिए, लास्ट में डाल के पकाइए तो भिंडी भी अच्छा पकेगा। देखिए, मैं इस तरह से पहले डाल के अच्छा सा मिक्स कर ले रही हूँ। अभी मैं गैस जलाया है, मीडियम फ्लेम में लगा है। यहाँ पे मैं तीन चम्मच उतना मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप लोग कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे तो देख के डालिए, कलर के लिए डालना है आपको, मगर मैं यहाँ पे स्वाद के लिए डाल रही हूँ। उसके बाद में यहाँ पे मैं दो बड़े चम्मच उतना Sambar powder डाल रही हूँ। Sambar powder इसमें कंपलसरी है, Sambar powder स्किप मत कीजिए, Sambar powder डालना ज़रूरी है। उसके बाद में मैं यहाँ पे आधा चम्मच उतना नमक डाल रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हम दो चम्मच नमक डाल चुके हैं, तो इसीलिए मैं आधा चम्मच नमक डाल रहा हूँ। उसके बाद में इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं। अच्छा सा मिक्स किया है। अभी यहाँ पे मैं और एक ग्लास उतना पानी डाल रही हूँ, क्योंकि बहुत गाढ़ा हो चुका है। एक गिलास पानी डाल के इसको अच्छा सा फिर से मिक्स कर देते हैं। देखिए, मैं अच्छा सा एक गिलास पानी डालते थोड़ा सा नर थोड़ा पतला हो गया है। अभी हम इमली का पानी निकालते थे, पहले से जो हम भिगो के लगा चुके हैं। नींबू साइज़ उतना इमली भिगाया था मैंने, उसका पल्प भी डाल देती हूँ। इमली डालने से बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और Kadambam prasadam में कंपलसरी डालते हैं, इमली और टमाटर कंपलसरी डालते हैं। आप इन दोनों को स्किप मत कीजिए। इमली डालने के बाद फिर इसके अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं। मिक्स कर दे के इसको एक दो से चार मिनट तक लो फ्लेम में पकाइए। अगर फ्लेम बढ़ा रहे हैं तो दो मिनट तक पका सकते हैं। देखिए, इसको अच्छा सा भी पकाने का है। अगर आप लोग नॉर्मल टाइम में बना रहे तो इसमें प्याज डाल सकते हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं, साबित लहसुन के कलियां भी डाल सकते हैं। यह अभी अच्छा सा बन चुका है। अभी इसमें मैं हरा धनिया डाल देती हूँ। हरा धनिया आप जितना चाहिए उतना डाल सकते हैं। हरा धनिया डाले तो करीब अच्छा सा दिखता भी है और टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है, इसलिए मैं हरा धनिया डाल चुकी हूँ। डाल के इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके गैस को बंद कर दे के अभी हम इसको तड़के के लिए जो चाहिए हम लेते हैं। यहाँ पे मैं तेल ज़्यादा ले रही हूँ।
चार बड़े चम्मच उतना तेल लिया है और एक चम्मच उतना घी भी डाल चुकी हूँ। और इसमें मैं एक बड़ा चम्मच से एक चम्मच उतना जीरा डाल रही हूँ। पहले जीरे को अच्छा सा चटकने देते हैं, उसके बाद में यहाँ पे मैं हरी मिर्ची लिया है। दो हरी मिर्च को छोटा छोटा काट के डाला है, क्योंकि जो हरी मिर्च का तड़का लगाते हैं ना तो खाते वक्त बहुत अच्छा स्वाद रहता है। अगर आपको तड़के में नहीं लगाना है, ऐसी हरी मिर्ची काट के डाल दीजिए। लाल मिर्ची डाला है और उसके बाद में करे पत्ता डाला है। देखिए मीडियम फ्लेम में लगाए तभी तो जल्दी जल्दी बन जा रहा है। थोड़ा सा ये फ्राई होने देते हैं। एक चम्मच उतना काली मिर्च डाला है, साबित काली मिर्च। देखिए तड़का तो अच्छा सा फ्राई हो चुका है। अगर आप लोग हींग खा सकते हैं तो हींग भी डाल सकते हैं। देखिए अभी तड़का लगा देते हैं। है ना, बहुत आसानी है और हेल्दी वाला फूड है। आज का प्रसादी भी बन गया है। आठवां का दिन Kadambam prasadam बन गया है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, उतना ही अच्छा टेस्टी रहता है। आपको पसंद आए तो ज़रूर बनाएं। तब तक के लिए अलविदा।